मेरा यूट्यूब चैनल DEFENCE93 में आप लोग का स्वागत है। आज आप लोग को हम कराने वाले हैं हिंदी और इंग्लिश। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे सर इंग्लिश कराइए, इंग्लिश कराइए, तो आज आपको दोनों लैंग्वेज पेपर में हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज पेपर दोनों का दोनों आज हम कराने वाले हैं। प्रीवियस ईयर 2018 की वैकेंसीज में 2019 की जो एग्जाम्स हुई थी 12 फरवरी 2019 का सेकेंड शिफ्ट का जो क्वेश्चन पूछा गया था, हिंदी और इंग्लिश का 25 का 25 क्वेश्चन पूरे हम कराने वाले हैं। तो इस वीडियोस पर पूरा अंत तक देखना, इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों मिक्स करके बता दिए हैं, ठीक है। तो I hope यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। बच्चे आप लोग की लाइक प्लीज़ वीडियोस को लाइक जरूर करें यार। आप लोग लाइक करते हो या डिसलाइक भी किया करो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मुझे पता है कि जो जितना प्यार देते हैं आप लोग उतना नफरत करने वाले भी लोग अवेलेबल हैं, मज़ा तभी आता है। तो प्लीज़ नफरत करने वाले भी सतर्क हो जाए, क्योंकि मेरी वीडियो देख तो रहे ना कम से कम, तो डिसलाइक ही मार दो। चलते हैं वीडियोज़ की ओर। पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि select the antonyms of the given word savage. Savage का बोल रहा है कि एंटोनिम्स क्या होता है, तो जल्दी बताएंगे सैवेज का मतलब क्या होता है, ठीक है। सैवेज का मतलब क्या होता है आप हम लोग को बताएंगे, ठीक है। इसका एंगल इंग्लिश राइट सैवेज का जो एंटोनिम्स होगा इसका क्या राइट आंसर होगा, तो सैवेज का अर्थ होता है जंगली असभ्य, ठीक है। असभ्य होता है जंगली असभ्य, जंगली असभ्य का मतलब होता है कि विचित्र चीजें, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा, इसका ऑप्शन दिख रहा होगा, देखिएगा ऑप्शन में इसका दिखा होगा कि सिविलाइज्ड होता होगा ना, सिविलाइज्ड इसमें ऑप्शन दिखता होगा सिविलाइज्ड, ठीक है। सिविलाइज्ड इसका आंसर राइट होगा बच्चा। सिविलाइज्ड का मतलब होता है विलोम शब्द, इसका होता है सभ्य, ठीक है। सिविलाइज्ड का आंसर होता है सभ्य, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलेंगे अगला क्वेश्चन हिंदी के ओर पूछ रहा है कि रिक्त स्थानों को भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। देखेंगे उपयुक्त शब्द चयन करने बोल रहा है, स्पेस दिया हुआ है, बोल रहा है लड़का बहुत चालाक है। ऑप्शन है उस, आप, वह या हम। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, आप प्लीज कमेंट करके भी बताते जाएं, आप प्लीज कमेंट करके भी बताते जाएं कि इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो वह लड़का बहुत चालाक है। चलेंगे अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन बोल रहा है select the synonyms of the given, ठीक है। क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या आपको दिख रहा होगा, एवरलास्टिंग। एवरलास्टिंग का सिनोनिम्स बताना है। ऑप्शन जो दिया हुआ है, जो ये दिया हुआ है इंटरनल, इटर्नल दिया हुआ है, फिर इसेंशियल दिया हुआ है, स्पेशियल दिया हुआ है, इक्वल दिया हुआ है। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएंगे। एवरलास्टिंग का क्या होता है, एवरलास्टिंग का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो सिनोनिम्स के बारे में बताना है। देखिए एवरलास्टिंग का मतलब होता है नित्य। क्या होता है, नित्य होता है। और नित्य का मतलब इसका बोल रहा है कि समानार्थक, मतलब क्या, सिनोनिम्स का मतलब सेम वर्ड मिलता हुआ चीजें। तो देखेंगे इसमें इंटरनल दिख रहा होगा ना, इटर्नल दिख रहा होगा। इटर्नल का मतलब होता है, इटर्नल का मतलब होता है अनंत। क्या होता है, अनंत। नित्य का मतलब ही होता है, नित्य का मतलब होता है अंत तक जाने वाला, और अनंत भी होता है, अनंत मतलब अंत तक जाने वाला, ठीक है। तो दोनों हमारा राइट आंसर होगा इटर्नल, मतलब एवरलास्टिंग का जो हमारा सिनोनिम्स होगा वो इटर्नल होगा, राइट। अगला क्वेश्चन हिंदी में बोल रहा है, दिए गए वाक्य को रेखांकित खंड का प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। मुझे अभी अपना गृह कार्य पूरा करने हैं, नहीं तो गुरुजी की डांट पड़ेगी। तो ऑप्शन दिखा होगा गृह कार्य, गृह कार्य पूरी करनी है, गृह कार्य पूरा करना है, गृह कार्य पूरे करना है, गृह कार्य में पूरे करने हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप बताएंगे, प्लीज कमेंट करके बताते जाएं क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर जो होगा गृह कार्य पूरे करने हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा, गृह कार्य पूरे करने हैं, ठीक है। आप देखते होंगे कि जो भी वर्ड्स आपको दिख रहा होगा कहीं ना कहीं आप जब उसका उच्चारण पूरा करते होंगे ना तो इसकी राइट आंसर दिख जाती है, है कि नहीं। तो ये आप कभी भी जब आपको एग्जाम से भी क्वेश्चन पूछे तो आप पूरा सेंट, पूरा जो हमारा वाक्य होता है, जो हमारा जो ये वर्ड होता है पूरा कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे तो आपको आंसर इसी में दिख जाएगा। चलेंगे अगला क्वेश्चन बोल रहा है बच्चा, अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि select the antonyms of given word compulsory. Compulsory का एंटोनिम्स क्या होगा? तो कंपलसरी का एंटोनिम्स क्या होगा? ऑप्शंस दिया हुआ है इंपॉर्टेंट, फिर बोल रहा है एसेंशियल, चॉइस, ऑप्शनल। चल बताएंगे कि कंपलसरी का मतलब क्या होता है, कंपलसरी का आपका एंटोनिम्स क्या होगा। तो आपको पता होना चाहिए बच्चा कि एंटोनिम्स का मतलब, आप कंपलसरी का मतलब होता है आवश्यक, कंपलसरी का मतलब होता है आवश्यक। और इसमें चार ऑप्शन में इसमें उल्टा इसका क्या होगा, तो आप देखेंगे जो आपका ऑप्शन दिखा होगा कंपलसरी में, इसमें ऑप्शनल दिखता होगा ना। ऑप्शनल का मतलब क्या होता है, वैकल्पिक। मतलब यदि अगर हम कंपलसरी तो मतलब अवश्य काम करेंगे, लेकिन वैकल्पिक आपके पास हो तो जस्ट अपोजिट हो जाएगा ना, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शनल होगा, राइट। चलेंगे हिंदी की ओर चलेंगे बच्चा। अगला क्वेश्चन बोल रहा है दिए गए शब्द का पर्यायवाची शब्द का चयन करें। विभूति, ऑप्शन क्वेश्चन है विभूति, ऑप्शन आपको दिख रहा होगा प्रतिभूति, सुंदरता, अनुभूति, ऐश्वर्य। तो इसका राइट आंसर बताएंगे बच्चा, विभूति का मतलब क्या होता है और इसका पर्यायवाची शब्द क्या होगा, ठीक है। तो देखिए विभूति का होता है धन, स्मृति, प्रतिष्ठा, ये बहुत सारी चीजें होती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो आपका इसका राइट आंसर ऐश्वर्य होगा, क्योंकि ऐश्वर्य का मतलब होता है सुंदरता, जो कभी चीज मतलब ऐश्वर्य नहीं बोलता कि कोई भी चीजों के प्रति ऐश्वर्य मतलब इसकी लालची नहीं होता, ऐश्वर्य के मतलब एक बहुत बड़ा धन के उपयोगिता होता है। तो इसका, इसका राइट आंसर क्या होगा, विभूति का ऐश्वर्य राइट आंसर होगा, ठीक है, पर्यायवाची शब्द। अगला क्वेश्चन चलेंगे बच्चा। अगला क्वेश्चन जो बोल रहा है कि select the most appropriated word in fill in the blanks, mother, cuts, vegetable, space, L knife, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, बाय ऑप्शंस दिया हुआ बाय, फ्रॉम, ऑफ, विथ। तो आप देखेंगे अब कोई अगर काटता है, अगर कोई चाकू में सब्जी काटता है तो किसके साथ काटता है, किसे काटता है वो, तो चाकू से काटता है, तो विथ इसका राइट आंसर होगा, ठीक है बच्चा, विथ लगाएगा, वेजिटेबल विथ है नीफ, राइट। चलेंगे अगला क्वेश्चन हिंदी की ओर चलेंगे बच्चा।
अगला क्वेश्चन जो चलेंगे हिंदी की ओर चलेंगे। बोल रहा है दिए गए स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। अंग का स्पेस है, है हिस्सा, तो क्या होगा? वचन, अर्थ, विलोम, लिंग। अंग का स्पेस है हिस्सा। चलेंगे जल्दी बताएंगे बच्चा, जल्दी। क्वेश्चन दिया हुआ है अंग का स्पेस है हिस्सा, क्या होगा? अंग का क्या होगा? तो लिंग होगा राइट आंसर, ठीक है बच्चा, लिंग होगा। अंग का लिंग है हिस्सा, ठीक है, ध्यान रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन चलेंगे, अगला क्वेश्चन चलेंगे। बोल रहा है select the most appropriate word in the fill of the blanks. बोल रहा है the telephone was a space by Alexander Graham Bell. ध्यान रख लेना, क्वेश्चन बोल रहा है कि दी टेलीफोन वाज अ स्पेस दिया हुआ है बाय अलेक्जेंडर ग्राहम बेल। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन दिख रहा होगा आपके पास, तो रिसर्च, फाउंड, इन्वेंटेड या डिस्कवर्ड। तो ध्यान रख लेना, तो इन्वेंटेड का मतलब होता है इसके द्वारा जारी किया गया है, मतलब या बनाया गया ग्रिसेट के लिए, तो इसका राइट आंसर इन्वेंटेड होगा, जो आपको ऑप्शन दिख रहा होगा सी, ठीक है बच्चा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन जो बच्चा आपके पास है वो दिया है रिक्त स्थानों को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। दिया हुआ है मेज के स्पेस में बिजली बैठी है, बिल्ली बैठी है, सॉरी, मेज के स्पेस में बिल्ली बैठी है, तो क्या होगा? तो मेज के नीचे, साथ, भीतर, बाहर चलेंगे, तो मेज के नीचे बिल्ली बैठी है, राइट इसका आंसर ए होगा, नीचे होगा, ठीक है बच्चा। आप प्लीज वीडियोस को लाइक करते जाएं, आप लोग के लिए मैं क्वेश्चंस बैक टू बैक देता आ रहा हूं। इंग्लिश का क्वेश्चंस, इंग्लिश का क्वेश्चंस बच्चा। अगला क्वेश्चन जो हमारे बीच में है बोल रहा है कि select the word which means the same as the group of word of given. बोल रहा है one who treats skin disease. इसमें चारों ऑप्शंस में कौन एक स्किन डिजीज है, ध्यान रख लेना। तो ऑप्शंस है, क्या ऑप्शन है बच्चा? डर्मेटोलॉजी, फिर गायनोकोलॉजिस्ट, फिर रेडियोलॉजिस्ट और कार्डियोलॉजिस्ट। ध्यान रख लेना, इसका राइट आंसर ए होगा। डर्मेटोलॉजिस्ट होगा चर्म रोग होता है, एक बॉडी की चर्म रोग होता है, मतलब हमारी बॉडी की स्किन की चर्म रोग होती है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए होगा बच्चा। हाँ चलेंगे अगला क्वेश्चन की ओर चलेंगे बच्चा, अगला क्वेश्चन हिंदी की ओर चलेंगे। प्लीज वीडियोस को लाइक करते जाएंगे, ठीक है बच्चा, चलेंगे। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो देखिए अल्प, अल्पायु, अल्पाय, अल्पायु, अल्पायु। देखिए उच्चारण जितना भी है सबका लगभग सेम उच्चारण है, लेकिन मैं पहले बोला था बच्चा कि हरसही दुर्गही और हरसहु दुर्गाहु का उच्चारण कहां पे किया जाता है? दुर्गाहु का उच्चारण वहां होगा जहां लॉन्ग टर्म पे जितना जिसका साउंड बहुत देर तक हो रहा है इसको दुर्गाहु का, और जिसका साउंड बहुत इजिली होगा, बहुत कम समय तक होगा, इसका राइट आंसर जो होगा आप देख रहे होंगे क्या होगा। चार ऑप्शन है जो अल्प चार ऑप्शंस है, तो आप देख सकते हैं कि अल्प अल्पायु, अल्प आय, फिर होगा अल्प आयु, फिर अल्प आयु। तो देखेंगे चारों में कहीं ना कहीं उच्चारण जो सेम है, लेकिन इसका राइट आंसर क्या होगा तो आप बताएंगे। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अल्पायु, अल्पायु, ठीक है, अल्पायु, यू, अल्पायु, ठीक है, अल्पायु नहीं होता, अल्पायु होता है, इसका उच्चारण बहुत मोस्ट लाउड तरीके से होता है, राइट। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि select the synonyms of the given word, बोल रहा है फनाटिक। फनाटिक का क्या होगा? तो ऑप्शन दिया हुआ है इंथ्रोसिस्ट, ग्रेट, फेम्ड या फैंटास्टिक। जल्दी बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चा। तो ध्यान रखना, फनाटिक का अर्थ होता है कट्टर, उन्मादी या धर्मोन्मत्त तब दिए गए विकल्प, जैसे हमारे जो ऑप्शंस दिए हुए हैं, राइट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो यूथोसिस्ट होगा, जिसका अर्थ होता है अतीत या उत्साही, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस आपको देखने को जरूर मिलेंगे जो आप एग्जाम में बैठेंगे, ठीक है बच्चा। चलेंगे चलेंगे हिंदी के क्वेश्चंस की ओर। हिंदी क्वेश्चंस में चलेंगे। हिंदी क्वेश्चंस बोल रहा है बच्चा कि दिए गए शब्द का विलोम शब्द उत्कृष्ट, उत्कृष्ट का विलोम शब्द क्या होगा? उत्कृष्ट का विलोम शब्द क्या होगा बच्चा? चलेंगे बताएंगे आप। उत्कृष्ट का विलोम शब्द, उत्कृष्ट का विलोम शब्द, उत्कृष्ट का मतलब होता है बहुत बढ़िया, तो इसका उल्टा क्या होगा? बहुत बढ़िया, तो इसका उल्टा क्या होगा? तो उत्कृष्ट का ऑप्शंस क्या दिया हुआ आप देख रहे होंगे, कृष्ण, कष्ट, निकृष्ट और संकरी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चा? इसका राइट आंसर क्या होगा? तो निकृष्ट। निकृष्ट का मतलब होता है बहुत खराब, बहुत खराब, ठीक है। चलेंगे अगला क्वेश्चन इंग्लिश की ओर चलेंगे बच्चा। अगला क्वेश्चन इंग्लिश की ओर चलेंगे। बोल रहा है कि select the most important word in the fill of the blanks, the flight a words a space a pretty sight to watch. Options है हैज, have, are, is. चलिए इसका राइट आंसर is होगा, जो हमारा ऑप्शन नंबर डी है। तो the flight of birds is a pretty sight to watch, right. चलेंगे अगला क्वेश्चन चलेंगे हम बच्चा हिंदी की ओर। हिंदी की ओर चलेंगे बच्चा। बोल रहा है रिक्त स्थानों को पूर्ति के भर भरें, सही शब्द चुने, ठीक है। तो ज्योति ने एक स्पेस गीता सुनाया, क्या दिया? नमकीन, मधुर, खट्टा, ठंडा, तो मधुर गीता सुनाया, ठीक है। तो I hope ये सारी वीडियोस आपको सारी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, और यदि आया होगा तो वीडियोस को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे ज़्यादा लोगों को प्रॉफिट हो सके। तो मिलते हैं तब तक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत। कितने मिनट का वीडियो हुआ?
Twelve forty five.